Hello friends, अभी तक अपनी TGT PGT की तैयारी में हमने जो पढ़ा है वो history, forms of literature and figure speech, ये थ्री मेजर टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं फ्रेंड्स। इसके बाद आज हम आपका जो वेट है वो पूरा होने वाला है और फ्रेंड्स आज हम जो स्टार्ट करेंगे वो William Wordsworth को शुरू करेंगे। और William Wordsworth फ्रेंड्स दोनों ही syllabus में है, आपके TGT में भी है और PGT में भी है। फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम ऑथर की पर्सनल लाइफ को डिस्कस करेंगे, ऑथर के वर्क्स, और उसके बाद उनके जो मेजर वर्क्स हैं उनको हम डिटेल स्टडी हम यहाँ करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए William Wordsworth, अगर बर्थ की बात करें तो यहाँ एक एक चीज को यहाँ पॉइंट वाइज में फ्रेंड्स बताता चलूंगा आपको, और पर्टिकुलरली आपको जो ईयर और उस ईयर में कौन सी इवेंट ऑथर की पर्सनल या उसके वर्क से रिलेटेड हुई है ये भी मैं साथ साथ बताता चलता हूँ। देखिए सबसे पहले अगर William Wordsworth के बर्थ की बात करें तो 1770 यानी 1770 में बर्थ हुआ और अप्रैल 7 अप्रैल को। क्लियर। William Wordsworth एक ऐसे पोएट थे जो अप्रैल के महीने में ही जिनका जन्म हुआ और अप्रैल के महीने में ही जिनकी डेथ हुई। तो फ्रेंड्स यहाँ जो मंथ के साथ साथ यहाँ जो डेट है उसको भी आप लर्न कर लेना। क्लियर। बॉर्न एट कोकरमाउथ, और ये जगह का नाम है कोकरमाउथ। और फ्रेंड्स ये कहाँ पर है? ये कम्बरलैंड एक काउंटी है इंग्लैंड में। उस काउंटी में मीन्स जैसे हमारे स्टेट होता है उसी तरह कम्बरलैंड एक काउंटी है, उस काउंटी में ये कोकरमाउथ एक जगह का नाम है। क्लियर। यानी 7 अप्रैल 1770 को जन्म कोकरमाउथ में, कम्बरलैंड और इंग्लैंड। क्लियर हुई बात। अब देखिए 1776 यानी 6 साल का बच्चा, उसको कहाँ शिफ्ट कर दिया? वहां कोकरमाउथ ग्रामर स्कूल में इनका एडमिशन करा दिया।
और एक चीज और है फ्रेंड्स, यहाँ जो हम डिस्कस करेंगे केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमारे एग्जाम्स में पूछे जाएंगे उन्हीं को हम डिस्कस करेंगे, फालतू की चीजें हम यहाँ नहीं पढ़ने वाले हैं। इसके बाद आता है फादर का नाम। तो फादर थे इनके, कौन थे फ्रेंड्स? जॉन। क्लियर, यानी जॉन और Wordsworth, जॉन Wordsworth इनके फादर थे। और एक चीज और है फ्रेंड्स, इनके जो फादर हैं वो 1783 में उनकी डेथ हो गई थी। देखिए जो मदर थी इनकी, और मदर थी फ्रेंड्स एन। तो सबसे पहले तो मदर की डेथ हुई 1778 में, यानी 1778 में मदर डाइड। और मदर कौन थी फ्रेंड्स? एन। ये ऑथर का जो पेरेंट्स हैं उनको भी पूछा जाता है एग्जाम में। और जो फादर है फ्रेंड्स वो 1783, यानी जब ये 13 साल के थे तो इनके जो फादर हैं वो मर गए। बात clear? Father John Wordsworth, mother Ann, father 1783 और मदर 1778 में इनकी डेथ हो जाती है, फादर और मदर दोनों की। क्लियर है फ्रेंड्स? और 1787 में ही admitted to Saint John College Cambridge. 1787 यानी 1787 में जब ये 17 इयर्स के थे, 17 साल के थे, तो admitted to Saint John College Cambridge, Cambridge में एडमिशन हुआ। और वहां 1787 से यानी 1787 से लेकर और ये 1791 तक इस कॉलेज में पढ़े। क्लियर है बात फ्रेंड्स? और सबसे बड़ी बात यह है कि यहीं से इन्होंने जो बीए की डिग्री ली थी वो ली थी कहां से? Saint John College Cambridge. Clear? तो एजुकेशन कहां तक रही? He was graduated, वो केवल ग्रेजुएट थे। क्लियर है बात फ्रेंड्स? इसके बाद 1790 आगे बढ़ते हैं। 1790 यानी 1770 में बॉर्न हुए और 1790 यानी 20 साल की एज में फर्स्ट टूर टू फ्रांस, First tour of France, यानी फ्रांस का जो पहला इनका टूर हुआ था वो कब हुआ था फ्रेंड्स? 1790 में, 1790 में, 20 साल की एज में। Clear friends? और 1791 में अवार्डेड बीए, एक तो इनका बीए पूरा हुआ, और अभी हमने ऊपर ये ईयर लिखा था 1791 कि सेंट जॉन कॉलेज में कहां तक पढ़े, 1791 तक, यानी ये लगभग 3 and 1 4 years यहाँ ये कैम्ब्रिज में पढ़े। बात क्लियर है फ्रेंड्स? तो 1791 में, 1791 में यहाँ क्या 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 काम हुआ? एक तो अवार्डेड बीए, बीए की डिग्री को मिली, and second visit to France, France में फर्स्ट टाइम गए 1790 में और सेकंड टाइम गए 1791 में। और यही एक और दूसरी घटना हुई थी, फेल इन लव विद, एक अफेयर रहा ऑथर का, और वो किसके साथ रहा? एंटी वेलन। एंटी वेलन के साथ इनका अफेयर हुआ और उस अफेयर से एक बच्ची भी पैदा हुई और हर नेम वाज कैरोलाइन। ये क्या था? बेबी चाइल्ड, ये बेबी का नाम था इनकी, जो कैरोलाइन इस अफेयर से पैदा हुई। क्लियर है यहाँ? तो 1791 तक की हमने घटना हुई और 1791 के बाद फ्रेंड्स बात करते हैं हम 3 की। 1793 में क्या क्या हुआ? देखिए 1793 यानी ये पहला ईयर था जिसमें इनकी एक पोयम है वो पब्लिश हुई, और जो फर्स्ट पोयम थी इनकी, वो फर्स्ट पोयम क्या थी फ्रेंड्स? एन इवनिंग वॉक, वो पब्लिश हुई। कब पब्लिश हुई फ्रेंड्स? 1793 में। और इसी के साथ साथ एक दूसरी पोएम डिस्क्रिप्टिव स्केचेज, वो भी इसी ईयर में पब्लिश हुई। क्लियर? दो बातें हो गई। और फ्रेंड्स 1793 में एक चीज और हुई थी, क्या हुई थी? First tour of Tintern Abbey.
देखिए Tintern Abbey एक बड़ा फेमस प्लेस है। एक सवर्न रिवर है और एक वाई रिवर है, दोनों के संगम होता है एक जगह, और वहां एक मठ बना हुआ है जिसको Tintern Abbey कहा जाता है। तो Tintern Abbey एक पोएम भी है William Wordsworth की। तो William Wordsworth का जो फर्स्ट टूर था, पहली बार जो पहली विजिट थी Tintern Abbey को, Tintern Abbey जब गए वो 1793 में फर्स्ट टाइम गए। ये टोटल 3 टाइम्स Tintern Abbey में गए हैं। फर्स्ट टाइम 1793 में गए, इसके बाद सेकंड टाइम आफ्टर 5 इयर्स यानी 1798 में गए, और जो थर्ड विजिट थी इनकी वो डेथ से 9 इयर्स पहले यानी 1841 में। क्लियर, वो इनकी लास्ट विजिट थी Tintern Abbey. तो यहाँ जो पर्सनल इवेंट हुई वो क्या क्या हुई फ्रेंड्स, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। 1770 में पैदा हुए कोकर माउथ में, 6 में 1776 में कोकर माउथ ग्रामर स्कूल में एडमिशन, और 1778 में mother died, 83 father died, 87 में सेंट जॉन कॉलेज कैम्ब्रिज में एडमिशन, वहां 1791 तक वहां पढ़े। और इसके बाद 1790 में फर्स्ट टूर ऑफ फ्रांस, 91 में बीए और सेकंड विजिट फ्रांस की, fell in love with Auntie Vallon and Caroline, ये बेबी का नाम। 1793 में friends first poem Evening Walk publish हुई, और इसी के साथ साथ descriptive sketches publish and first tour of Tintern Abbey. बात क्लियर हुई? तो चलिए इनको नोट करते रहिएगा साथ साथ। चलिए फ्रेंड्स, अब 1793 के बाद जो इंपॉर्टेंट ईयर है वो है 1795 यानी 1795। उसमें क्या क्या घटनाएं हुई फ्रेंड्स, चलिए नोट कर लेते हैं। इसमें सबसे पहला काम तो हुआ कि settled at Race Down Dorsetshire. Race Down एक जगह का नाम है फ्रेंड्स, यहाँ ये सेटल हो गए, और डॉर्सेट शायर में एक चीज और मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये कहाँ कहाँ सेटल हुए, ये 3-4 जगह ये सेटल हुए, और वो भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो कोई भी पॉइंट, यहाँ जितने भी पॉइंट बताए जा रहे हैं एक भी पॉइंट आप मिस मत कीजिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स 1795 में ही एक दूसरी घटना हुई, और वो क्या हुई, मैट ST Coleridge.
First time. देखिए S T. Coleridge, Samuel Taylor Coleridge, Coleridge जो थे इन्हीं के समकालीन थे और कॉलरिज से इनकी गहरी दोस्ती भी थी। कॉलरिज एक रोमांटिक जो एज है उसमें बहुत बड़ा नाम Wordsworth के बाद कॉलरिज का लिया जाता है। तो फ्रेंड्स फर्स्ट टाइम ये कॉलरिज से जो मिले वो 1795 यानी 1795 में ही ये पहली बार कॉलरिज से मिले और कॉलरिज की और इनकी जो दोस्ती थी वो लाइफ लॉन्ग चलती रही। Clear friends? और जो William Wordsworth है ये भी आपको शायद जानकारी होगी कि ये कौन सी एज हम यहाँ पढ़ रहे हैं, कौन सी एज से बिलोंग करते थे। तो फ्रेंड्स ये रोमांटिक एज से बिलोंग करते थे, रोमांटिक एज के ये ऑथर थे। Clear friends? चलिए 1795 के बाद आता है 1798 यानी 1798। और 1798 ये किस लिए फेमस है? जो English history of English literature है उसमें 1798 को क्या माना जाता है फ्रेंड्स? ये आपके लिए क्वेश्चन है, ये आप सोच के रखिएगा। तो 1798 क्यों फेमस है यहाँ, ये हम बात करते हैं लिरिकल बैलेड्स पब्लिश्ड। देखिए 1798 में लिरिकल बैलेड्स पब्लिश हुए थे और in the month of September, सितंबर के महीने में ये बुक जो है पब्लिश हुई। और एक्चुअल में ये क्या था, ये एक ज्वाइंट वेंचर था। ये दो ऑथर थे, कौन? S T. Coleridge and William Wordsworth, दोनों की एक साझे में ये बुक दोनों ने पब्लिश की थी। और फ्रेंड्स जो लिरिकल बैलेड का पब्लिकेशन था उसने एक पोएट्री की एक नया ट्रेंड, एक नया जानर शुरू कर दिया। और वो जानर किया था, वो जानर था फ्रेंड्स रोमांटिक रिवाइवल, यानी एक रोमांटिक पोएट्री शुरू हो गई, वहां एक कॉमन मैन उस पोएट्री में आया। क्लियर? और बहुत सारी चीजें वहां हुई। और इसी के साथ साथ जो हमारी हिस्ट्री ऑफ English लिटरेचर है उसमें 1798 इस पर्टिकुलर ईयर को जो रोमांटिक एज है उसकी स्टार्टिंग माना जाता है, उसकी बिगिनिंग इस पर्टिकुलर ईयर से मानी जाती है। किससे? 1798 से। प्रश्न पूछा जाता है क्यों मानी जाती है, क्योंकि इसी पर्टिकुलर एज में, इसी पर्टिकुलर ईयर में लिरिकल बैलेड्स जो है वो पब्लिश हुए थे। क्लियर बात? अब फ्रेंड्स लिरिकल बैलेड्स की बात है तो लिरिकल बैलेड्स एक्चुअल में क्या था, चलिए लिरिकल बैलेड्स पे 8-10 क्वेश्चन बन जाते हैं, उनको हम बाद में ही डिस्कस कर लेंगे ऑथर को डिस्कस करते हुए। तो फिलहाल तो हम बात कर लेते हैं lyrical ballads published in which year, in 1798। Clear है बात फ्रेंड्स? नेक्स्ट आता है 1800। और जो 1800 है फ्रेंड्स, इस 1800 में सेकंड एडिशन आया लिरिकल बैलेड्स का। लिरिकल बैलेड्स के टोटल 4 एडिशंस आए, तो वो भी आपको ईयर याद रख लेने हैं कि कब कब आए। Second edition of lyrical ballads, बहुत क्लियर है फ्रेंड्स। इसी के साथ साथ जो ऑथर थे वो अब कहां सेटल हो गए, वो डव कॉटेज में सेटल हो गए। क्लियर फ्रेंड्स? पहले, इससे पहले कहां सेटल थे, वो रेसडाउन में थे 1795, और अब 1800 यानी आफ्टर 5 इयर्स, 5 साल बाद वो कहां सेटल हो गए, वो डव कॉटेज में सेटल हो गए। क्लियर फ्रेंड्स? जो डव कॉटेज है ये एक्चुअल में एक जगह है, काउंटी है, टाउनशेड। टाउनशेड में वो ग्रासमेयर में है, ग्रासमेयर में ये जगह पड़ती है डव कॉटेज। क्लियर? तो डव कॉटेज ग्रासमेयर आप और साथ में लिख दें ग्रासमेयर। बात क्लियर? चलिए नेक्स्ट ईयर है 1802, not 17, 1802 यानी 1802। 1802 में क्या क्या इवेंट हुई फ्रेंड्स? एक तो इंपॉर्टेंट इवेंट यहां थी कि मैरिड मैरी हचिनसन। मैरी हचिनसन इनकी कजन थी, उस मैरी हचिनसन से इन्होंने शादी की इन the year of 1802। और एज कितनी थी? 32 की एज में इन्होंने शादी की। क्लियर है बात फ्रेंड्स? अब यहां पर एक चीज और हुई, जो थर्ड एडिशन था किसका, लिरिकल बैलेड का, वो भी पब्लिश हुआ। क्लियर फ्रेंड्स? यानी टोटल फोर एडिशन थे, पहला 1798, दूसरा 1800 और तीसरा 1802। दो दो ईयर के गैप से ये जो लिरिकल बैलेड्स हैं ये पब्लिश हुए। क्लियर फ्रेंड्स? 1803, 1803, 1803 में क्या क्या इन्होंने स्कॉटलैंड का फर्स्ट टूर इन्होंने अरेंज किया, यानी फर्स्ट टूर ऑफ स्कॉटलैंड वो 1803 यानी 1803 में पहला टूर था स्कॉटलैंड का। और इसी के साथ मैट एक बहुत बड़े स्कॉटिश राइटर थे, और वो कौन थे friends? Sir Walter Scott. Sir Walter Scott से मिले।
Clear? Met Sir Walter Scott. अब 1803 के बाद नेक्स्ट ईयर है इंपॉर्टेंट, वो है 1805। 1805 में क्या इंपॉर्टेंट इवेंट हुई? यहां फ्रेंड्स जो लास्ट एडिशन था लिरिकल बैलेड का, यानी fourth edition of lyrical ballad published. बात क्लियर? किस ईयर में फ्रेंड्स? 1805 में। और 1805 के बाद बात करते हैं हम 1808 की, 1808। अब 1808 में shifted from Dove Cottage to Ellan Bank Grasmere. अब ये कहां रह रहे थे फ्रेंड्स? शिफ्टेड फ्रॉम कहां रह रहे थे? देखिए 1800 में सेटल हो गए थे डव कॉटेज में। अब डव कॉटेज से कहां सेटल हो गए ये? डव कॉटेज से सेटल हो गए एलन बैंक ग्रासमेयर में। क्लियर हो गई बात? Ellan bank Grasmere. इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर ये लगभग 5 साल रहे और 1813 में यानी 1813 में ये शिफ्टेड टू राइडल माउंट, एक नई जगह और आ गई है, शिफ्टेड टू राइडल माउंट, यानी राइडल माउंट में शिफ्ट हो गए। Appointed stamp distributor, appointed stamp distributor, clear. और किस ईयर में बनाए? 1813 में। एक्चुअल में वेस्ट मूरलैंड एक जगह है, वेस्ट मूरलैंड के लिए ये स्टैम्प डिस्ट्रीब्यूटर इनको अपॉइंट कर दिया गया। क्लियर? तो यहाँ जो इंपॉर्टेंट इवेंट हुई वो क्या हुई? 1795 रेस डाउन में सेटल, एसटी कॉलेज से पहली बार मिले। 1798 लिरिकल बैलेड्स पब्लिश, 1800 में लिरिकल बैलेड का second edition Dove Cottage Grasmere में सेटल। 1802 मैरी हचिनसन से शादी and third edition of lyrical ballads. 1803 first tour of Scotland, Scotland का पहला टूर, सर वॉल्टर स्कॉट से मुलाकात। और 1805 fourth edition of lyrical ballads publish. Total four edition थे, तो लास्ट एडिशन जो पब्लिश हुआ लिरिकल बैलेड्स का वो 1805 में हुआ। 1808 डव कॉटेज से एलन बैंक ग्रासमेयर में सेटल एंड 1813 में shifted to Rydal Mount, appointed stamp distributor. यहाँ दो काम किए। बात क्लियर है फ्रेंड्स?
चलिए फ्रेंड्स, इसके बाद 1814 यानी 1814 में क्या घटनाएं हुई, उसमें फ्रेंड्स स्कॉटलैंड का सेकंड टूर था, मींस दूसरी बार स्कॉटलैंड गए। और एक दूसरी पोएम थी इनकी the excursion, excursion publish हुई। किस ईयर में फ्रेंड्स? 1814 में, यानी 1814 में। पहली घटना second tour of Scotland, clear, and the excursion published. Clear है बात? 1815, 1815 में poems two volumes, poems two volumes. और ये एक्चुअल में क्या था, फर्स्ट कलेक्टेड एडिशन था इनकी पोएम्स का, means first edition of collected poems. बहुत सारी पोएम्स इसमें थी, तो क्या टाइटल था? Poems two volumes. Clear है बात फ्रेंड्स? तो इस टाइटल से जो इनकी जो first edition of collected poem था वो पब्लिश हुआ था, पब्लिश्ड। बात क्लियर? किस ईयर में फ्रेंड्स? 1815 में। इसके बाद 1819, 1819, इस पर्टिकुलर ईयर में एक पोएम इनकी फेमस पोएम रही है Peter Bell. Peter Bell publish हुई, पब्लिश्ड। हालांकि ये जो पोएम थी ये कहीं 1798 के आसपास कंपोज की गई थी, लेकिन जो ये पब्लिश हुई थी वो कब हुई थी फ्रेंड्स? 1819, 1819 में। और एक दूसरी पोएम इनकी the Wagner, the Wagner ये पब्लिश हुई। और ये जो एक्चुअल में कंपोज हुई थी ये 1805 के आसपास ये पोएम कंपोज की गई थी। 1805 में कंपोज हुई, लेकिन जो पब्लिश हुई वो 1819, 1819 में। 1820, 1820 में इनकी एक फेमस जो सोनेट सीरीज थी वो इनकी एक सोनेट सीरीज आई थी, और वो क्या थी friends? The river Duddon.
The river Duddon. जो रिवर डडन थी, रिवर डडन क्या थी फ्रेंड्स? इनकी एक सोनेट सीरीज थी, ये पब्लिश हुई, अ सीरीज ऑफ सोनेट्स। और देखिए सोनेट की अगर बात करें तो सोनेट में लगभग 500 से ज्यादा सोनेट्स इन्होंने लिखी और जो वो संख्या आती है वो आती है 523, 523 सोनेट्स इन्होंने लिखी। क्लियर है बात फ्रेंड्स? तो एक बहुत बड़े ऑथर होने के साथ साथ, पोएट होने के साथ साथ ये सोनेटियर भी थे। 1829 में टूर ऑफ स्कॉट आयरलैंड, आयरलैंड का टूर इन्होंने 1828 में आयरलैंड का एक टूर जो था वो इन्होंने किया। और जस्ट ए मिनट, ये 28 नहीं है फ्रेंड्स, ये 29 में हुआ था, फर्स्ट टूर ऑफ आयरलैंड। और किस ईयर में हुआ फ्रेंड्स? 1829 में। 1838 में एक घटना हुई और 38 में क्या हुई friends? The sonnets of William Wordsworth, ये एक टाइटल था बुक का, the sonnets of William Wordsworth. और ये क्या थी एक्चुअल में, जो कलेक्टेड थी, एक कलेक्टेड वॉल्यूम था इन वन वॉल्यूम। सारी जो सोनेट्स थी इनकी वो एक ही टाइटल के अंदर, एक ही बुक के अंदर पब्लिश हो गई। और वो क्या था? The sonnets of William Wordsworth. वो कब पब्लिश हुई? वो 1838 में। बात क्लियर है फ्रेंड्स? 1843 में, 1843 में ये पोएट लॉरेट बना दिए गए। 1843 में अपॉइंटेड पोएट लॉरेट। और फ्रेंड्स अगर पोएट लॉरेट की बात आ जाती है तो पोएट लॉरेट जो थे इनसे पहले भी एक पोएट लॉरेट रहे थे। और ये एक्चुअल में जो रॉबर्ट सदी थे, रॉबर्ट सदी की डेथ के बाद इनको पोएट लॉरेट अपॉइंट कर दिया गया था। तो चलिए ये भी अभी साथ साथ हम नोट कर लेते हैं। रॉबर्ट सदी जो थे वो फ्रेंड्स 1813 यानी 1813 में उनको पोएट लॉरेट बनाया गया था। इनके बाद William Wordsworth को बना दिया गया 1843 में। क्लियर? और इसके बाद William Wordsworth के बाद जो बना दिया गया वो बना दिया गया अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन को।
और फ्रेंड्स 1850 में इनको पोएट लॉरेट टेनिसन को बना दिया गया। देखिए पोएट लॉरेट एक्चुअल में क्या थी, एक ऐसा टाइटल था, ऐसी उपाधि थी जो जिस पोएट को दे दी जाती थी, वो देने के बाद टिल डेथ, जब तक वो ऑथर मरते थे तब तक वो वही पोएट लॉरेट की उपाधि उन पर रहती थी। उसके बाद उनकी डेथ के बाद किसी दूसरे को पोएट लॉरेट अपॉइंट कर दिया जाता था। क्लियर? तो पोएट लॉरेट पे भी फ्रेंड्स क्वेश्चन आया है कई बार, फर्स्ट ऑफिशियल पोएट लॉरेट कौन थे और अनऑफिशियल कौन थे, उसको भी हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल हम इन्हीं के साथ साथ Wordsworth के साथ साथ ये नाम यहाँ आ जाते हैं। तो रॉबर्ट सदी जो थे 1813 में पोएट लॉरेट अपॉइंट किए गए, लेकिन कब तक हुए? अपनी जो डेथ थी रॉबर्ट सदी की वो कब हुई थी? 1843, यानी 1843 तक वो पोएट लॉरेट बने रहे। 1843 में इनकी डेथ के बाद, रॉबर्ट सदी की डेथ के बाद Wordsworth को यहाँ पोएट लॉरेट बना दिया गया। और 1843 से लेकर ये कब तक बने रहे? इनकी डेथ हुई थी 1850 में, 1850 में। 1850 तक ये पोएट लॉरेट बने रहे और इनकी डेथ के बाद अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन को पोएट लॉरेट बना दिया गया। तो यहाँ इन्हीं के साथ साथ Wordsworth के साथ साथ पोएट लॉरेट शिप के साथ साथ दो क्वेश्चन और तैयार हो गए हमारे। वो क्या था कि Wordsworth से पहले पोएट लॉरेट कौन थे? रॉबर्ट सदी। Wordsworth के बाद कौन थे? Alfred Lord Tennyson. बात क्लियर है फ्रेंड्स? समझ आ रहा होगा, मजा भी आ रहा होगा पढ़ने में। तो चलिए नोट करते रहिए फटाफट इसको फ्रेंड्स। इसके बाद पोएट लॉरेट अपॉइंट होने के बाद जो इंपॉर्टेंट ईयर आता है वो आता है इनकी लाइफ में 1850। और 1850 क्यों फेमस है फ्रेंड्स? एक्चुअल में इस ईयर में 1850 में ये जो थे इनकी डेथ हो गई थी, डाइड। और जो डेथ हुई थी वो हुई थी फ्रेंड्स 23 अप्रैल, 23 अप्रैल को। क्लियर? यानी 7 अप्रैल को बर्थ और 23 अप्रैल को इनकी डेथ। और जो डेथ हुई थी वो कहाँ हुई थी फ्रेंड्स? At Rydal Mount. यहाँ एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि भाई जब डेथ हुई थी वो कहाँ रह रहे थे, कहाँ रिजाइड। अब एक और क्वेश्चन यहाँ निकल कर आता है कि वो बैरीड कहाँ किए गए, यानी उनको दफनाया कहाँ गया friends? Buried at Saint Oswald's church. Saint Oswald जो चर्च है वहां पर इनको दफनाया गया। और वो कहां पर है friends? Grasmere church yard. वो ग्रासमेयर चर्च यार्ड में है। क्लियर?
और जो ग्रासमेयर काउंटी है वो वेस्ट मूरलैंड में है। और इसके बाद 1850 को ही फ्रेंड्स एक और इंपॉर्टेंट इवेंट थी, और वो क्या थी? The prelude published. और जो प्रील्यूड है फ्रेंड्स, ये एक्चुअल में इनका एक मास्टरपीस कहा जाता है, इनका मैग्नम ओपस कहा जाता है। किसको? The prelude को। और ये पोस्थ्यूमसली पब्लिश हुआ। ये बात नोट करने वाली है कि इसका जो पब्लिकेशन ईयर है 1850, ये आफ्टर डेथ जो है ये पब्लिश हुआ। क्लियर? एक फ्रेंड्स और एक क्वेश्चन निकल आता है कि इनकी जो डेथ है वो किस बीमारी से हुई? वो हुई फ्रेंड्स प्लूरिसी। प्लूरिसी क्या होती है? एक शायद फेफड़ों में पानी भरने की बीमारी ये है प्लूरिसी, और प्लूरिसी के कारण इनकी डेथ हुई, डाइड फ्रॉम प्लूरिसी। इस चीज को भी आप नोट कर लेना कि किससे डेथ हुई, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां बन जाता है। फ्रेंड्स Tintern एबी की हम बात कर रहे थे। Tintern एबी जो है यहाँ ऑथर टोटल 3 टाइम्स यहाँ इनकी विजिटिंग रही है। और फर्स्ट टाइम जो विजिट किया वो 1793 में गए। सेकंड टाइम आफ्टर 5 इयर्स यानी 5 साल बाद 1798 में ये Tintern एबी गए। और जो थर्ड टाइम इनकी लास्ट विजिट थी वो Tintern एबी की, वो थी 1841। तो ये पर्टिकुलर ये 3 इयर्स में इनको भी आप लर्न कर लेना। Tintern एबी में राइटर की first visit 1793, second visit 1798 and third visit 1841 को। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ हमारा जो लेक्चर आज का रहा है William Wordsworth पे, फ्रेंड्स हमने जो फोकस किया वो ऑथर की पर्सनल लाइफ को फोकस किया। नेक्स्ट लेक्चर में यानी कल का जो हमारा लेक्चर होगा उसमें हम ऑथर के इंपॉर्टेंट वर्क्स को लेंगे, और उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा उसमें हम उन्हीं वर्क्स में से जो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, जो मास्टरपीस है, यानी जैसे Tintern एबी है और आपका इमोर्टलिटी ओड है, इन दोनों पोएम से क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाते हैं, तो उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी हम साथ साथ तैयार करते चलेंगे। फ्रेंड्स आपको कैसा लगा लेक्चर, मजा आया या नहीं आया, या किसी चीज की अगर आप कमी महसूस कर रहे हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। फ्रेंड्स अगर अभी तक चैनल को शेयर नहीं कर पाए हैं, सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं, तो like, share and subscribe the channel. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.